नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में। एंड गाइस, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं HP GK, Indian GK से related important topics. Okay, video भी है, तकरीबन 120 क्वेश्चन जो हैं इस वीडियो के अंदर प्रेजेंट हैं। तो जितने क्वेश्चन इस वीडियो के अंदर होते हैं वो हम कवर करेंगे, बाकी हम पार्ट नंबर टू में आपके साथ यहाँ पे कवर करेंगे। तो इस वीडियो को बनाने का मोटिव मैं आपको बता देता हूँ। इस वीडियो को बनाने का जो मेन मोटिव है वो ये है कि आपको यहाँ से आइडिया हो जाएगा कि कहाँ कहाँ से क्वेश्चंस आते हैं। जिन्होंने भी हमारी 101 वाली सीरीज़ ज्वाइन की थी उनको हमने पहले से ही नोट्स जो है प्रोवाइड करवा दिए हैं, Indian GK के भी प्रोवाइड करवा दिए हैं उनको, HP GK के भी प्रोवाइड करवा दिए हैं कि किस तरह से आप उन टॉपिक्स को पढ़ेंगे जो कि मैक्सिमम टाइम एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, कि पेपर आपका जो पैटर्न है वो चेंज नहीं होता है। एंड हम आपको एक और ऐप के बारे में बताते हैं जो है परीक्षा ऐप, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, साथ में coupon code भी आपको दिया है HPTGT50 करके। ओके, तो अगर आप इस coupon code को उस ऐप में यूज़ करते हैं तो आपको 50% का डिस्काउंट मिलता है। अब उस ऐप में है क्या, तो बेसिकली उस ऐप में आपको टेस्ट सीरीज़ मिल जाती है। कोई भी टेस्ट हो आपका एचपी का, चाहे जूनियर ऑफिसर असिस्टेंट का हो, चाहे आपका एडमिनिस्ट्रेशन से रिलेटेड कोई भी टेस्ट हो, चाहे आपका कोई टेट का टेस्ट हो, तो सारी की सारी सीरीज़ आपको वहाँ पे मिल जाती है। डेमो टेस्ट भी आपको वहाँ पे मिलते हैं, तो आप वहाँ पे जाके भी उसको चेक कर सकते हैं कि ऐप में किस तरह का मटेरियल आपको मिलेगा। ओके, तो आइए वीडियो को शुरू करता हूँ। जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे आपको बताते भी चलेंगे कि इस टॉपिक में और क्या-क्या क्वेश्चन आपको बन सकते हैं। सो ये जो पेपर है ये आपके पास प्रीवियस एग्जाम्स में आए थे। अगर आपने प्रीवियस एग्जाम स्टडी किए हैं तो वहाँ पे आपको ये मिल जाएंगे। तो जैसे आपके पास फर्स्ट क्वेश्चन है कि कॉफ़ी का उत्पाद सबसे अधिक कहाँ होता है, main coffee production country is. तो अगर आपको पता है तो ब्राज़ील जो है इसका राइट आंसर होता है। तो इसी तरह के क्वेश्चन काफ़ी टाइम पूछे जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल आपसे ये पूछा जा सकता है कि इंडिया के अंदर सोना कहाँ सबसे ज़्यादा होता है, हीरा या हीरा पूछा जा सकता है कि हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है आपके पास, जैसे रशिया जो है आपके पास हीरे का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। दूसरे नंबर के ऊपर ऑस्ट्रेलिया आता है। आपके पास यूरेनियम, थोरियम, तो ये जो प्रोडक्शन है कहाँ पे सबसे ज़्यादा होती है, तो इससे रिलेटेड काफ़ी टाइम क्वेश्चन एग्जाम्स में आए हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, which animal use its leg to taste its food. तो ये आपके पास जनरल साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन है। ओके, तो जो बटरफ्लाई है इसका राइट आंसर है। काफ़ी कॉमन सा क्वेश्चन था, आपने देखा होगा बटरफ्लाई किस तरह से। तो ये जो आपके पास बायो है, बायो से रिलेटेड भी एक क्वेश्चन हमेशा पूछा जाता है। नेक्स्ट है हमारे पास, who called dam the temple of modern India. तो ये किसने कहा था? जवाहरलाल नेहरू ने। आपके पास कोई भी इंपॉर्टेंट डायलॉग्स हो गए, किसने दिए थे, ये भी एग्जाम में आता है। एंड नेक्स्ट है आपके पास, which is the world highest village.
ओके, तो वर्ल्ड हाईएस्ट विलेज कौन है आपके पास? तो वर्ल्ड हाईएस्ट विलेज है हमारे पास किब्बर। ओके, तो ये हिमाचल प्रदेश में है, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपको, लाहौल स्पीति में ये प्रेजेंट है सबसे हाईएस्ट पोजीशन के ऊपर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, तो ये करंट अफेयर से रिलेटेड थे। तो करंट अफेयर में आपसे ऑलवेज पूछा जाता है, जैसे आपके पास कोई अवार्ड हो गए या आपके पास कोई अन्य चीज़ें हो गई। ओके, ये तो ओल्ड ही था आपके पास। Suman Rawat is awarded by which reward, तो Arjun award and Padmashri award जो है दोनों के दोनों इनको मिले हैं। नेक्स्ट है हमारे पास, क्षेत्रफल के आधार पर भारत विश्व का कौन सा देश है? तो ये काफ़ी ईजी क्वेश्चन आप देख सकते हैं, सेवन्थ प्लेस जो है इंडिया का आता है। नेक्स्ट है हमारे पास, मलेरिया की दवाई कौन से पेड़ की छाल से बनाई जाती है? तो आपके पास जो जर्नल साइंस है वो भी यहाँ पे काफ़ी टाइम पूछी जाती है। तो सिनकोना जो है यहाँ पे आपके पास राइट आंसर था। हिमाचल प्रदेश के जिला कांगड़ा में भूकंप कब आया था? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कब आया था? 4 अप्रैल 1905 को जो है हिमाचल प्रदेश में भूकंप आया था। नेक्स्ट हमारे पास, गुरु नानक देव जी का जन्म कहाँ हुआ है? तो जिन्होंने हमारी सीरीज़ ज्वाइन की है 101 वाली, उनको आज हमने जो नोट्स प्रोवाइड करवाए थे उसमें ये प्रेजेंट था कि गुरु नानक जी का जन्म कब हुआ था एंड कहाँ हुआ था, तलवाड़ी में। ओके, नेक्स्ट हमारे पास, जंगल बुक के राइटर कौन थे? तो वो है आपके पास रुडयार्ड किपलिंग। ओके, नेक्स्ट हमारे पास, पृथ्वी एक घंटे में अपने अक्ष पर कितना घूमती है? तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तकरीबन 15 डिग्री जो है वो एक घंटे में अपने अक्ष पर घूमती है। नेक्स्ट हमारे पास, भाखड़ा बांध की कितनी ऊंचाई है? तो जिन्होंने हमारी वीडियोस देखी है, पता नहीं कितनी बार मैंने डैम्स के बारे में पढ़ाया है, रिवर्स के बारे में पढ़ाया है, हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट्स के बारे में पढ़ाया है। तो भाखड़ा बांध कितनी ऊंचाई के ऊपर है? टू टू सिक्स मीटर के ऊंचा है वो। नेक्स्ट हमारे पास, दुनिया का सबसे नमकीन सागर कौन सा है? तो कौन सा है आपके पास वो? वो है आपके पास डेड सी। नेक्स्ट हमारे पास, ऋग्वेद में प्रार्थनाओं का क्या अर्थ होता है? तो अगर आपने थोड़ा सा जो हमारे वेद्स हैं उनके बारे में पढ़ा है तो आपको पता होगा सूक्त जो है उसका अर्थ है। नेक्स्ट हमारे पास, खेसर सागा किसका धर्म ग्रंथ है? तो वो आपके पास तिब्बत या तिब्बत जो है उनका धर्म ग्रंथ है। नेक्स्ट हमारे पास, भोपाल गैस त्रासदी कब हुई थी? तो आपके पास वो 2 दिसंबर एट 1984 को वो आपके पास हुई थी। नेक्स्ट हमारे पास, नीला ग्रह किसे कहा जाता है? पृथ्वी को आपके पास नीला ग्रह कहा जाता है। नेक्स्ट हमारे पास, वायुमंडल में कौन सी गैस जो है जो सबसे अधिक पाई जाती है? तो काफ़ी इजी क्वेश्चन जो है इस टाइम आए थे। यानी हम क्या करते हैं कि एकदम डीप पढ़ के चले जाते हैं और जो बेसिक से क्वेश्चन होते हैं उनको गलत कर देते हैं। तो आपको अपने जो बेसिक्स हैं उनको भी क्लियर करना है। हरा रंग किन दो रंगों का मिक्सचर होता है? वो आपके पास ब्लू एंड येलो का मिक्सचर होता है, यानी नीला एंड पीला का।
ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क को विश्व धरोहर का दर्जा कब दिया गया था या किसके द्वारा दिया गया था? तो इसे यूनेस्को के थ्रू जो है वर्ल्ड हेरिटेज साइट का या दर्जा जो है वो दिया गया था। ओके, तकरीबन 2014 में ये मिला था, मुझे प्रॉपर डेट याद नहीं है बट मैं आपको कंफर्म करके बता दूंगा। नेक्स्ट है हमारे पास तैरते हुए टापुओं की झील किसे कहा जाता है? तो बहुत से जो स्टूडेंट कंफ्यूज होते हैं पराशर एंड रिवालसर में, बट आंसर जो है ऑलवेज रिवालसर ही आपके पास होता है। नेक्स्ट है हमारे पास संयुक्त राष्ट्र की स्थापना कब हुई है यूएनओ की? तो 24 अक्टूबर 1945 को जो है उसका स्थापना हुई है। एंड नेक्स्ट है हमारे पास, तो आपको यहाँ पे मेल मिलाने थे, तो आपको पता होगा उत्तराखंड जो कि जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क है, जहाँ पे आपको याद हो तो जो वर्ल्ड या जो हमारे पीएम थे वो भी गए थे, पीछे एक सीरियल भी आया था। असम जो है आपके पास एंड गुजरात में गिरी है जो कि बाघ, जो आपके पास बंगाल टाइगर या जिसे हम बाघ कहते हैं, शेर कहते हैं, सॉरी शेर कहते हैं, वो यहाँ पे प्रेजेंट है, उनके लिए फेमस है। असम का जो मानस काजीरंगा पार्क है जो कि आपके पास काजीरंगा एक सींग वाले गैंडों के लिए फेमस है। नेक्स्ट हमारे पास पौधा ना बनने पर बीज का भोजन कहाँ संचित होता है? वो आपके पास होता है बीज पत्र में। ओके, नेक्स्ट हमारे पास विश्व का सबसे अधिक वर्षा वाला देश कौन सा है? तो जब बात आती है विश्व की तो मानसीराम जो है आपके पास होगा राइट आंसर। ओके, चेरापूंजी जो है इंडिया के केस में है। नेक्स्ट हमारे पास पृथ्वी की कितनी सतह जो है जल से ढकी हुई है? तो वो है आपके पास थ्री अपॉन फोर। ओके, विश्व का सबसे बड़ा रेगिस्तान तो सहारा मरुस्थल जो है वो सबसे बड़ा है आपके पास। एंड मानचित्र में पानी को दर्शाने के लिए किस रंग का प्रयोग किया जाता है? तो मानचित्र में पानी को दर्शाने के लिए हम यूज़ करते हैं नीले रंग का। ओके, एंड नेक्स्ट हमारे पास माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाली पहली महिला का नाम, तो वो है आपके पास बछेंद्री पाल। तो गाइस देख सकते हैं आपकी काफ़ी कॉमन कॉमन क्वेश्चन जो है टैट में पूछे जाते हैं। सुंदरलाल बहुगुणा ने कौन से आंदोलन शुरू किया था? तो जो चिपको आंदोलन है आपके पास जो कि पेड़ों से रिलेटेड है वो इन्होंने शुरू किया था। ओके, नेक्स्ट चलते हैं। तो नेक्स्ट आप यहाँ पे देख सकते हैं जो आपके पास आपके जो भी डिप्टी स्पीकर हो गए विधानसभा के, आपके जो भी हाई कोर्ट के जजेस होते हैं, आपके पास गवर्नर कौन है आरबीआई के, इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। ओके, जो कि करंट अफेयर में इंक्लूड होते हैं। तो who is the deputy speaker of Himachal Pradesh Vidhan Sabha? तो ये उस टाइम का क्वेश्चन है। ओके, हो सकता है आज कोई और हो, बट ये उस टाइम का क्वेश्चन है। तो उस टाइम जो है हंसराज जो थे उसके आपके पास डिप्टी सीएम थे, तो इस क्वेश्चन को आप इग्नोर कर सकते हैं, बट ये क्वेश्चन आपके पास फिक्स रहेंगे। Which place of Shimla Doordarshan Kendra is established? तो ये कहाँ पे प्रेजेंट है आपके पास? तो ये आपके पास अंबेडकर चौक चौड़ा मैदान शिमला में जो है प्रेजेंट है। ओके, तो D is the right answer. Next है हमारे पास हिमाचल प्रदेश केंद्र शासित प्रदेश कब बना था? कितना इजी क्वेश्चन है, 1 नवंबर 1956 को जो है वो बना था। नेक्स्ट हमारे पास Ajay Thakur, Priyanka Nagwal are related to which game? तो वो आपके पास कबड्डी से रिलेटेड थे। नेक्स्ट हमारे पास what was the theme of international women day? तो जो भी हमारे पास थीम्स होती है स्पेशली वुमेंस डे से रिलेटेड होगी या अदर से रिलेटेड होगी तो ये आपको पता होना चाहिए। Okay, think equal, build smart, innovation and और changes. And which of the following launch Bolo app? तो बोलो ऐप जो है गूगल ने लॉन्च की थी। And when world cancer day is observed? तो ये क्वेश्चन काफ़ी टाइम पूछे जाते हैं कि कौन से दिन को कौन सा जो आपके पास ओकेजन है वो प्रेजेंट होता है। तो 4 फेब को जो है आपका वर्ल्ड कैंसर डे होता है। And which country will host world cricket world cup in 2021? तो ये न्यूजीलैंड ने आपके पास होस्ट किया था। नेक्स्ट है हमारे पास द कैपिटल ऑफ ऑस्ट्रिया, तो कैनबरा उसकी कैपिटल है। एंड कैपिटल जो है मैक्सिमम टाइम एग्जाम में पूछी जाती है। And what is the proposal budget for the solar irrigation scheme by the state government? तो ये उन्होंने उस टाइम किया था तकरीबन 20 करोड़ जो है इसका राइट आंसर था। And cream is separated for the milk, तो ये जर्नल साइंस से आपके पास क्वेश्चन है, सेंट्रीफ्यूगेशन हम यूज़ करते हैं। What is NABARD? तो नबार्ड आपके पास क्या है, एग्रीकल्चर बैंक है। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास Trigarta was divided into two part, one is Nalagarh and second is Jalandhar. जो त्रिगर्त है उसको दो भागों में बांटा हुआ था, एक जो था आपके पास नगरकोट था एंड दूसरा जो था वो था आपके पास जलंधर। नेक्स्ट है हमारे पास the removal of president from office, यानी जो प्रधानमंत्री सॉरी जो आपके पास प्रेसिडेंट है यानी राष्ट्रपति हैं उसको उसके पद से किस तरह से निकाला जा सकता है। तो जो आपके पास आर्टिकल 61 है उसके थ्रू जो महाभियोग है जो कि राष्ट्रपति के ऊपर लगता है अगर वो संविधान की अवमानना करता है। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास who is the unquestioned rule of the picturesque village Malana. तो जो आपके पास रमणीय गांव मलाना है उसका सर्वमानिक शासन कौन था, वो था आपके पास जमूला, यानी हिमाचल प्रदेश के जो बेसिक्स है वहाँ से भी क्वेश्चन आता है। मिंजर फेस्टिवल, तो मिंजर फेस्टिवल जो है जो वहाँ पे मिंजर है वो किस चीज़ को रिप्रेजेंट करता है, तो मिंजर जो है आपके पास रिप्रेजेंट करता है मेज फ्लावर को। नेक्स्ट है हमारे पास Atal new India challenge programme was launched, तो वो लॉन्च हुआ था आपके पास 26 अप्रैल 2018 को। And Jesus Christ was crucified in, तो जीसस क्राइस्ट जो है कब आपके पास उन्हें सूली के ऊपर चढ़ाया गया था, तो उनको चढ़ाया गया था 33 एडी में। And where in HP the Mrikula Devi temple is situated, तो मृकुला देवी का टेम्पल कहाँ पे स्थित है आपके पास, उदयपुर में। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास which Buddha monk was born at Rewalsar, तो आपको पता है जो तीन धर्म का कम्बिनेशन प्लेस है, आपके पास जो रिवालसर लेक है एंड पद्म संभव जो है वहाँ पे एक काफ़ी फेमस बौद्ध भिक्षु हैं। And who is the author of my unforgettable memories, तो ये बुक आपके पास किसने लिखी थी? काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है जो कि ममता बनर्जी ने लिखी थी। Bhai Dona Pai movement was the extension of which movement, तो आपके पास है सिविल डिसओबीडिएंट मूवमेंट्स को जो है रिप्रेजेंट करते हैं सविनय अवज्ञा आंदोलन को। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास हॉर्नबिल फेस्टिवल, तो काफ़ी फेमस फेस्टिवल है और हॉर्नबिल फेस्टिवल जो आपके पास नागालैंड में जो है मनाया जाता है। नेक्स्ट है हमारे पास दमदमा साहिब गुरुद्वारा। दमदमा साहिब गुरुद्वारा जो है किसकी याद में मनाया बनाया गया था? तो गुरु गोविंद सिंह जी की याद में ये बनाया गया था। ओके, नेक्स्ट हमारे पास which of the following country lifted ban on women to drive, तो ये करंट अफेयर था उस time. Okay, South Arabia. And which mountain pass join Mandi and Kullu district, तो मंडी एंड कुल्लू डिस्ट्रिक्ट को कौन सा दर्रा जोड़ता है? तो वो है आपके पास दुलची दर्रा। ओके, या दुलची दर्रा जो है आपके पास इनको जोड़ता है। नेक्स्ट हमारे पास Surajtal lake is situated in, तो ये तो मैंने पता नहीं कितनी बार आपको करवाया था, लाहौल स्पीति। नेक्स्ट हमारे पास ओल्डेस्ट माउंट रेंज, तो ये आपके पास है Aravalli hills. Okay, and next हमारे पास neurology, neurology is the study of, तो न्यूरोलॉजी आपके पास रिप्रेजेंट करती है नर्वस सिस्टम को। ओके, सो डी जो है यहाँ पे आपके पास इसका राइट आंसर है। And which district of HP recorded the highest growth rate of population during 2001 to 2011 तक। ओके, तो 2001 से सबसे ज़्यादा कहाँ पे थी? वो थी आपके पास ऊना डिस्ट्रिक्ट में। ओके, तो ऊना जो है इसका राइट आंसर था। तो गाइस इस वीडियो में इतने ही क्वेश्चन हम आपके साथ स्टडी करेंगे। आपने खुद ही देख लिया होगा कि किस तरह के क्वेश्चन जो हैं पूछे जाते हैं। ओके, तो इसी तरह से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट भी हम आपको जल्दी ही वीडियो प्रोवाइड करवाएंगे, चाहे साइकोलॉजी से रिलेटेड हो चाहे अन्य पैटर्न से रिलेटेड हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, have a nice day.